Hi friends, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका Technical gyan sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि Honor mobile mein show touch setting Kaise on Karen. तो चलिए शुरू करते हैं। तो friends, show touch setting on करने के लिए पहले आपके mobile में डेवलपर ऑप्शन ऑन होना चाहिए। अगर जो ऑन नहीं है तो पहले आप अपने mobile में डेवलपर ऑप्शन ऑन कर लीजिए, या अगर जो पहले से ही डेवलपर ऑप्शन ऑन है तब तो ठीक है। तो इस mobile में डेवलपर ऑप्शन ऑन नहीं है तो मैं पहले इसमें डेवलपर ऑप्शन ऑन कर लेता हूँ। तो उसके लिए आप अपने Honor mobile में setting को ओपन कर लीजिए। जैसे मैं setting ओपन कर लिया और उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर आइए और नीचे की ओर आइए और उसके बाद आपको यहाँ सबसे नीचे में सिस्टम का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ सिस्टम के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ फर्स्ट में अबाउट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा। तो आप यहाँ अबाउट फ़ोन के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह से आएगा। तो उसके बाद आपको यहाँ बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप इस बिल्ड नंबर पर लगातार आप सात बार जल्दी जल्दी से क्लिक करिए तो आपके mobile में डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। जैसे मैं इस बिल्ड नंबर पर लगातार मैं सात बार क्लिक करता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो देख सकते हैं यहाँ पर पहले आपको mobile का पासवर्ड मांगेगा। तो जो भी आपका mobile का पासवर्ड है वो आप डाल दीजिए। जैसे मैं इसमें mobile का पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद आप यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करिए। तो जैसे ही इतना कर देंगे उसका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया you are now a developer, मतलब अब इस mobile में डेवलपर मोड ऑन हो चुका है। तो डेवलपर मोड जब आपके फ़ोन में ऑन हो जाएगा तो आपको क्या करना है, आपको अपने mobile का setting ओपन कर लेना है और उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे की ओर आना है और नीचे की ओर आना है और सबसे नीचे में आपको यहाँ पर सिस्टम के ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ डेवलपर ऑप्शन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ डेवलपर ऑप्शन के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह से आएगा। तो उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर करिए और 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 नीचे की ओर करिए। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर show टच का ऑप्शन मिल जाएगा। तो देख सकते हैं ये setting ऑन है। अगर जो आप में ऑन नहीं है तो आप यहाँ show touch setting को यहाँ पर क्लिक करके ऑन कर लीजिए। जैसे जैसे ही आप इसमें show touch setting on कर देंगे उसके बाद आपके Honor mobile में show touch setting on हो जाएगा और कहीं पर भी आप टच करेंगे तो एक टच शो होगा। जैसे मैं स्क्रीन पर यहाँ पर टच।